नो टू क्विक फॉर मी शिरी रागव चड़ा फॉर्टीन मिनट्स वन फॉर सर आज मैं सिर्फ दो करोड दिल्ली वासियों के और से नहीं बलकि एक सो पैंतिस करोड भारत वासियों के और से बोलने के लिए खड़ा हुआ हूँ सर इससे जादा समविधानिक गैर कानूमी कागस का टुकड़ा एक बिल के माध्यम से शायद ही आज से पहले कभी संसद भवन के भीतर लाया गया होगा और अपना वक्ताविश शुरू करने से पहले मैं महाभारत के एक अंच का वर्णन करना चाहूँगा जिसे रामधारी सिंग दिनकर ने एक बहुती महत्वपूंट कविता में लिखकर बताया है जिसमें भगवान श्री कृष्ण एक शांती दूत बंद के पांडवों की ओर से हस्तिना पूर जाते हैं शांती का प्रस्ताव लेकर कवी लिखते हैं मेत्री की रा बताने को सबको सुमर्ग पर लाने को दुर्योधन को समझाने को भीशन विद्वंच बचाने को भगवान हस्तिना पूराए पांडव का संदेशा लाए भगवान कहते हैं दो निया अगर तो आधा दो पर इसमें भी यदी बादा हो तो दे दो केवल पांच ग्राम रखो अपनी धर्ती तमाम हम वहीं खुशी से खाएंगे परिजन पर हसी न उड़ाएंगे पर दुर्योधन दुर्योधन वो भी दे न सका आशी समाज की ले न सका उल्टा हरी को बांधने चला जो असाध्य था उसे साधने चला जब नाश मनुच पर छाता है पहले विवेक मर जाता है नियाइग की गुषार लगाने आपके सामने आये हैं अपने हद से जाधा मांगने नहीं आये इसर मैं अपने वक्तव्य को तीन भाग में बांटता हूं पहला कि ये बिल कैसे एक राजनेतिक धोका है पुलिटिकल फ्रॉड है दूसरा ये कैसे एक समविधानिक पाप है constitutional sin है और तीसरा कि ये administrative log jam यानि की प्रशासनिक गती रोध दिल्ली में कैसे पैदा कर देता है सर पहला राजनेतिक धुका ये कहानी है सर 1977 से लेकर 2015 की 40 लगभग 40 साल का लंभा संघर्श भारतिय जन्ता पार्टी ने दिल्ली में पूर्ण राज्य का दर्जा स्थापित करने के लिए किया 1977 में जब 3rd Metropolitan Council दिल्ली में था उसमें जन्ता पार्टी की सरकार थी उन्होंने मता पास करकर कहा कि दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा बनाएं लगातार पूर्ण राज्य की दर्जे की मांग करते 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 ये 1989 का लोग सभा का मैनिफेस्टों में बीजेपी का लाया हूँ 1989 के मैनिफेस्टों में पेज नंबर 361 पे पॉइंट नंबर 10 पे ये खहते हैं गरांट स्टेट हूट टू यूटी और डिली यानि की 1989 से लेकर लगातार ये लोग दिली को पून राजिका दर्जा दिलाने की मांग करते रहे करते रहे करते रहे यहां तक कि जब 1991 में कॉंगरेस की सरकार ने दिली में विधान सवा का गठन किया उससे भी नापरियाप्त मानते होए लाल कृष्ण डवानी जी मदल लाल खुराना जी सबने बयान दर्ज कराए कि ये भी दिली के साथ नयाई नहीं है दिली को पून राजिका दर्जा मिलना चलाएंगे और लगातार इन लोगों ने संघर्ष किया अंदोलन किया सर 1998-1999 में फिर अपने मैनिफेस्टों में बीजेपी ने ये 1999 का मैनिफेस्टों है ये जारी करकर कहा कि हम दिली को पून राजिका दर्जा देंगे पेज नमबर 132 पॉन नमबर 31 वी विल गिफ फून स्टेटूट टू डेली सर इन लोगों ने बड़ा अंदोलन चलाया संघर्ष किया सडकों पे लाठियां काई नजाने क्या क्या किया दिली को पून राजिका दर्जा दिलाने के लिए और अंततह वो दिन आया जिस दिन वाजपाई सरकार और वाजपाई सरकार के उप्रधान मंत्री आदर्निय लाल कृष्ण एडवानी जी इस सदन के भीतर एक बिल लाए the constitutional amendment bill 2003 जो दिली को पून राजिका दर्जा देता है ये बिल एडवानी जी इस सदन के भीतर लाए और कहा कि दिली को अधिकार देने की जरूरत है दिल्ली को पून राजी का दर्जा भाजपा दिलाएगी यह भी बात खतम नहीं होती सर्थ इसके बाद 2013 के अपने मैनिफेस्टों में बीजी पी ने कहा हम पून राजी का दर्जा देंगे इनकी जून 2013 में नैशनल एग्जेकिटिव की मीटिंग हुई उसमें मता आपास करकर का हम दिल्ली को पून राजी का दर्जा देंगे यहां तक कि इनके सांसद इनके सांसद डॉक्टर हर्चवर्दन ने बयान दिया कि जब अधर्निये नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधान मंत्री बनेंगे हम दिल्ली को पून राजी का दर्जा देंगे यह इ नहीं हैं ये बिल लाल कृष्ण अडवानी जी का अटल बिहारी वाजपाई जी का मदनलाल खुराना जी का सुश्मा स्वराज जी का अरून जेटली जी का सब का अपमान करने का और उनके 40 साल के संधर्श को मिट्टी में मिलाने का काम करता है सर मैं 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 मानिये ग्रह मंत् परिजी से कहना चाहता हूं, नहरुबादी मत बनिए, अडवानी बनिए, वाजपाई बनिए और दिल्ली को पूंढ राज़े का दरजा देने का आज आपके पास एक्तिहासिक मौका है, दिल्ली को पूंढ राज़े का दरजा देजी। सर इस बिल को लाने का असल कारण क्या है ये बिल क्यूं लाया गया है पिछले 25 साल में दिल्ली में छे बार विधान सभा के चुनाव हो छे के छे चुनाव भारती जनता पार्टी बुरी तरीके जहारी यहां तक कि 2015 और 2020 में आजाद भारत के तिहास की सबसे बड़े जनादे की सरकार अर्विन केजरिवाल ने दिल्ली में बनाई क्यूंकि ये पिछले 25 साल चुनाव नहीं जीत पाए और अर्विन केजरिवाल और राम आदमी पार्टी के आने के बाद ये जानते हैं कि अगले 25 साल भी ये लोग चुनाव नहीं जीत पाएंगे तो सरकार को नश्च नडवानी जी को नयाई दीजे, कम से कम उनकी इच्छा पूरी करिए, दिल्ली को पून राजिका दर्जा दीजे सर मेरा दूसरा भाग कि कैसे ये बिलेक संविधानिक पाफ है सर पहली चीज ये abuse of ordinance making powers है आर्टिकल 123 जो संविधान का देता संविधान ये कहता है और वाईवी चंद्रचूर साब का AK Roy versus Union of India एक बड़ा महकपून लैंडमार्ग जज्जमन्ट है जिसने कहा कि ordinances सिरफ आपात कालीन और विशम परिस्थितियों में लाई जाएंगे ऐसी कौन सी आपात कालीन और विशम परिस्थितियां आ गई सर दूसरा बिंदू ये सुप्रीम कोर्ट का अपमान है सुप्रीम कोर्ट के फैसले को आठ दिन के भीतर पांच जज़ों के संविधानिक फीट के सर सम्मती के फैसले को बदल के आज भारतिय जनता पार्टी ने एक मेसेज दिया है कि हम Supreme Court को भी चैलेंज करते हैं Supreme Court के फैसले को भी नहीं मांगते आपको जो order जारी करना है करो हम चंद दिनों के अंदर ordinance लाकर उस फैसले को बदले They have challenged the majesty of the honorable Supreme Court sir और मैं आपको यह कहना चाहता हूँ कि आज कल जो ordinance लाने की जो एक fetish इस सरकार ने देखी चाहे वो land acquisition बिल हो चाहे वो farm बिल हो चाहे ED के director का extension हो जो यह सारी चीज़े ordinances के माध्यम से इनों ने करी थी इस का इस बिल का हश्र भी वही होगा जो सारे पुराने बिलों का हुआ था Sir third बिंदू कि कैसे यह बिल संगिये धांचे को erode करता है हमारा भारत का संविधान और सुप्रीम कोट का 2023 का 2018 का संविधानिक पीट का फैसला कहता है कि दिल्ली के पास एक unique federal identity है unique constitutional identity है और भारत का संविधान जो हमें संगिये धांचा देता है जो शक्तियां देता है उन शक्तियों को encroach करने का काम यह सरकार करती है हमसे अफसरशाही और तमाम शक्तियां छीन कर मैं आपको सुप्रीम कोट का वो एक वाक्य पढ़के सुनाना चाहूंगा the majority in the 2018 constitution judge bench held that while the NCT of Delhi could not be accorded with the status of a state the concept of federalism is applicable to Delhi हम पूराच नहीं है लेकिन फिर भी राज्य का दर्जा एक संगिय धांचे के परिपेक्ष में दिल्ली को मिलता है उसके बाद सर इन लोगों ने तो कमाली कर दिया आज बिना संभिधानिक संचोधन लाए संभिधान को बदल दिया मात्र एक act of parliament सर जो आज तक शायद भारत के प्यास में कभी नहीं हुआ सर इसके बाद सर इसके बाद ये बिल parliamentary अंडमाइन करता है principles of collective responsibility को भारत का संभिधान कहता है सर कि permanent executive और political executive मिलके legislature के प्रती जवाब देही होंगा ये principle of collective responsibility है इसमें से permanent executive यानि कि अफसर शाय को छीन कर ये पूरी तरीके से collective responsibility का principle जिस पर सरकारे चलती है अज़ेश में उसे ध्वस्त करता है और आखरी बिंदू संभिधानिक अपरात का ये triple chain of authority को तार-तार करता है सर triple chain of accountability ये होती है कि अफसर शाय की जवाब देही मंतरी को, मंतरी की जवाब देही legislature को और legislature की जवाब देही जनता को इसमें से अगर आप अफसर शाय हटा देते हो तो फिर जवाब देही कि जो ये triple chain of accountability ये ध्वस्त हो जाती है तो ये काम करके सम्मिधानिक अपराग एक प्रकार से सरकार ने किया है मेरा आखरी भाग ये कैसे एक administrative हारा के रिए एक administrative गतिरोत पैदा करता है ये कहता है सिरफ उपराजेपाल भी transfer posting करेंगे एक समीती के माध्यम से यानि कि अफसर अब मुख्यमंतरी के नहीं सुनेगा मंतरियों के नहीं सुनेगा अगर अब दिल्ली में किसी के घर में बिजनी नहीं आरी पानी नहीं आरा किसी के बच्चे का स्कूल में दाखिला नहीं हो रहा तो वो उपराजेपाल के पास जाएगा अपने मंतरी मुख्यमंतरी के पास नहीं जाएगा क्या लोग जानते हैं उपराजेपाल कहा रहता है उपराजेपाल कौन सी विधानसवा से चुनाव लड़ा उपराजेपाल ने कौन सा चुनाव जीता लेकिन सारी शक्तियां एक चुनी हुई सरकार से निकाल कर उपराजेपाल को देता है यह आगे कहता है सर यह बिल कि हम LG को सोल डिस्क्रीशन देते हैं स्वयम के विवेक से फैसले देने की तमाम शक्तियां आज तक उपरा जपाल और गवर्नर काउंसल और मिनिस्टर्स की एड एन एडवाईस से बाद दे थे लेकिन यह बिल अगे डिल जपाल को सूपर सीडिंग पावर्स देता है आगे सर यह बिल जितने भी ब्यूरक्राट्स है उन्हें एक जुडिशल अथॉरिटि बना देता है यह कहता है अफसर शाहिद तरह करेगी कि मंतरी का फैसला सही है कि मंतरी का फैसला गलत है और अगर अफसर को मंतरी का कोई फैसला पसंद नहीं आया तो अफसर मंतरी का फैसला लागू करने से मना कर सकते हैं और सर यह बिल authority commissions और corporations बनाने की तमाम गठन करने की न्यूकती करने की शक्तियां सारी की सारी केंदर सरकार को दे देता है एक सुपारी जितनी छोटी सी पार्टी है जो आजाद भारत के इतिहास का fastest growing political start-up के लाती है यह वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसने तीन बार भाजपा को दिल्ली में आराया और दो बार 2015 और 20 में आजाद भारत के इतिहास की सबसे बड़ी जनाजेश की सरकार बनाई ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसने पंजाब में भाजपा को लगबग शुने पर लाकर खड़ा कर दिया ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जो 10 साल में राष्टे पार्टी बनी ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसके 161 विधायक और 11 सांसद है वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसका काम देखने के लिए First Lady of United States of America और United General के पूर प्रमुख बान की मून आते हैं सर, मैं आज अपने साथी जो आंदर प्रदेश और उरिसा की सरकार चलाते हैं उन्हें कहना चाहूँगा आपकी जरूर कुछ मजबूरिया रही होंगी जिसके चलते आपने ये फैसला लिया इस सरकार के इस बिल का समर्थन करने में कुछ तो मजबूरिया रही होंगी यूँокै कोई बेवफा नहीं होता लेकिन आपको कहना चाहता हूँ कि आग जब लगेगी तो बहुत दूर तक जाएगी रात इंदौरी साथ का एक बड़ा मतपून शेयर है अगर खिलाफ हैं होने दो जान थोड़ी है ये सब धुआ है आस्मान थोड़ी है लगेगी आग तो आएंगे कई घर्जद में यहां सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है लेकिन जब आपके घर में आग लगेगी आमादनी पार्टी आपके साथ खड़ी होगी है मैं आपको बिश्वास दलाता हूँ और सर मैंने अपनी बात शुरू करी थी माबारत के एक अंच्सते मैं समाब भी माबारत के एक अंच्सते करूँगा सर बीच कुरुक्षेत्र के मदान में जब युद प्रारम होने वाला था तो युदिश्चर ने शंकनात करने से पहले एक घोशना करी और कहा कि ये धर्म करें और अगर कौरव सेना में कोई योद्धा है जिसे लगता है कि धर्म युदिष्टिर के साथ है पांडवों के साथ है तो आप कौरवों की सेना छोड़कर मेरी सेना में आईए मैं बाहें फेला का आपका स्वागत करूँगा उस समय कौरवों का एक भाई यूद्सू कौ ज़ादा जिम्मेदारी बंती है राजियों के हकों की अधिकारों की रक्षा करने की मैं मांग करता हूँ आज आप लोग पार्टी लाइन से उपर उटकर वैचार धारा से उपर उटकर संवड़ान को बचाने के लिए लोकतंटर को बचाने के लिए इस बिल को हराईये मेरे सब्स्मेट पात्रा करदा कर राइब लुए झाला करें जाला